नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं बिहार दरोगा सब इंस्पेक्टर प्रोबेशन और जो sub divisional fire station officer की जो वैकेंसी निकाली गई है उसका फॉर्म कैसे फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो है एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो सब इंस्पेक्टर प्रोबेशन डिपार्टमेंट में जो है ग्यारह पद है और sub divisional fire station officer में जो है तिरपन पद है। मैंने इसको ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ कि आपकी हाइट, दौड़, एज लिमिट, ये सब चीज हमने बताया हुआ है। सिलेक्शन प्रोसेस, वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, आई बटन पे उसका लिंक मैं दे दिया हूँ। फॉर्म भरने के लिए आपको आना होगा, ये इसका ऑनलाइन का पोर्टल है, यहीं से आपको फॉर्म को भरना है। सिंपल तीन स्टेप में आपको फॉर्म को भरना है। सबसे पहला स्टेप आपका रजिस्ट्रेशन है और पेमेंट है, उसके बाद से फॉर्म भरना है, फिर आपको जो है व्यू एप्लीकेशन स्टेप पे क्लिक करके अपना जो है प्रिंट आउट निकालनी है। यहाँ से आप notification को भी डाउनलोड कर सकते हैं और सारी जानकारी आप जो है notification के द्वारा आप पढ़ सकते हैं। और मैंने आपको जो लिंक भी एक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पे आपको सारी जानकारी जो है इस भर्ती के रिगार्डिंग हाइट, सैलरी, कितने पद हैं, सब चीज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, सिलेक्शन प्रोसेस भी। और यहीं पे आपको अप्लाई नाउ का भी बटन मिलता है, notification में डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है। तो अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पे। सबसे पहला स्टेप आपको क्या करना है, रजिस्टर एंड मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक किए करेंगे स्टेप वन पे, तो आपका जो है सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन खुलेगा। आप इंस्ट्रक्शन को अच्छे से पढ़ेंगे, सारी जानकारी को यहाँ पे पढ़ना है और उसके बाद से नीचे आना है, यहाँ आपको डिक्लेयर करना है। यहाँ पे आपको process to registration and payment पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखिए सबसे पहले अपना first name, middle name, last name लिखना है। सपोज आपका नाम जो है दीपक कुमार है तो आप यहाँ दीपक इस तरह से लिख देंगे और कुमार लास्ट में कर देंगे। सपोज आपका नाम दीपक कुमार सिंह है तो दीपक यहाँ कुमार और यहाँ पे सिंह कर देंगे। तो ऐसे आपको फर्स्ट, मिडिल, लास्ट नेम ऐसे लिखना है। किसी का मात्र जो है एक ही अक्षर का नाम है तो कुमार वगैरह नहीं है, तो सिर्फ वो जो है अपना पहला जो अक्षर है उसमें आपको लिखना है, फर्स्ट नेम में लिख देना है। यहाँ नेशनलिटी आपको इंडियन चूज करना है, मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस को लिखेंगे। ये पूछ रहा है कि आप बिहार के निवासी अगर हैं तो हाँ करेंगे। और यहाँ पूछ रहा है अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करिए कि आप जनरल से हैं या ईडब्ल्यूएस हैं या ईबीसी हैं या बीसी हैं या एससी एसटी, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं ये आपको बताना है। इसके साथ आपको यहाँ पे जेंडर बताना है, मेल है कि फीमेल है। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो यहाँ पे नो करेंगे, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है कि are you domicile of Bihar, तो यहाँ नो रखेंगे। अदर स्टेट वाले तो ऑटोमेटिक उनका कैटेगरी यहाँ पे जनरल हो जाएगा। तो अदर स्टेट वाले हमेशा यहाँ पे जनरल में आएंगे, भले वो किसी भी कैटेगरी से हो, क्योंकि ये वैकेंसी बिहार की है तो बिहार वालों को ही केवल यहाँ पे रिजर्वेशन मिलेगा, जो कि यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर सकता है। बिहार के जो भी बच्चा है यहाँ पे अपना कैटेगरी चूज करेगा। अब यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको चूज करना, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, पूछ रहा है क्या आप जो है गवर्नमेंट ऑफ बिहार के एम्प्लॉय हैं, अगर हैं तो यस करेंगे और बताएंगे आप जो है joining first service in government कब आपने ज्वाइनिंग किया था, नहीं है तो यहाँ पे नो कर देंगे। ये पूछ रहा है आप क्या आप एक्स सर्विसमैन अगर हैं तो हाँ करेंगे और अपना जो है PPO number, date of joining, कौन से जो है रिटायरमेंट डेट है वो सब आप बताएंगे। नहीं है तो आप इसको भी नो कर देंगे, ये हट जाएगा। फिर आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो है जो भी आपने जानकारी दिया यहाँ पे प्रीव्यू खुल गया है। आप एक बार जानकारी को अच्छे से रीड कर लेंगे कि हाँ जो भी अपना नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, जो भी अपने जेंडर वगैरह सब चीज आपने सही से चूज किया कि नहीं किया है। फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे करना है, यहाँ पे आपको इसको डिक्लेयर करना है और यहाँ पे आपको देखिए अमाउंट पहले ही शो हो जा रहा है कि आपको कितना रुपया जो है एप्लीकेशन फी देना है। तो यहाँ पे आप कैप्चा कोड को भरेंगे, जिससे यहाँ पे लिखा हुआ है अमाउंट यहाँ पे आपको दिख रहा है। अगर आपको लग रहा है कि जो अपने जानकारी यहाँ पे भरा हुआ है रजिस्ट्रेशन वाली वो यहाँ पे गलती है तो एडिट कर लीजिएगा अभी, क्योंकि पेमेंट कर देने के बाद से फिर आपको दिक्कत हो जाएगा, आपका पैसा खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी जो है सारी जानकारी को वेरीफाई करने के बाद कैप्चा कोड को भरेंगे, फिर आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। पहले स्टेप में ही आपको जो है यहाँ पे मेक पेमेंट है, तो इसीलिए फ्रेंड्स आप जो है सही से फॉर्म को भरेंगे। और ध्यान दीजिएगा क्वालिफिकेशन जो है एक एक दो हजार तेईस तक ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं वही लोग आवेदन करेंगे, और जिनका उम्र जो है एक एक दो हजार तेईस तक जो है कंप्लीट हो रहा है वही लोग यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। चलिए हम यहाँ करते हैं ओके। ओके करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे अब जो है आपको पेमेंट गेटवे पर लेकर जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पेमेंट को जमा करते हैं। तो इस प्रकार से प्लीज वेट आ रहा है, आपको बोल रहा है कि आपको जो है रिफ्रेश या ये सब नहीं करना है, बैक वगैरह नहीं जाना है, तो थोड़ा देर वेट करेंगे। देखिए बिहार सरकार की वेबसाइट थोड़ा सा ना पेमेंट फंसता भी है, तो आपको पेमेंट सही से करना। अब देखिए यहाँ पे कई सारे ऑप्शन है, debit card, internet, UPI, wallet. आपके पास जो भी ऑप्शन है आप उस ऑप्शन के माध्यम से जो है पेमेंट को करेंगे। काफी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो हम क्या करते हैं, किसी एक ऑप्शन से जो है क्या करते हैं, पेमेंट को जमा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे जो है यूपीआई से पेमेंट किया, यहाँ पे इस प्रकार से जो एरर जो है यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अब यहाँ पे क्या करना है, बोल रहा है कि आपको कुछ प्रॉब्लम आ गया है। अब आपको क्या करना है, वेट करना है। अब देखिए यहाँ पे मेरा तो पैसा कट गया, यहाँ पे तो कोई जो है यहाँ पे पेमेंट का जो है ऑप्शन नहीं खुल गया। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो है हम क्या करेंगे, अपने मेल आईडी को चेक करेंगे और मोबाइल नंबर को चेक करेंगे। वहां पे जो है हमको रजिस्ट्रेशन नंबर जरूर मिल गया होगा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, रजिस्ट्रेशन आईडी या मोबाइल नंबर, दोनों में से कोई भी ऑप्शन को हम क्या करते हैं, लिखते हैं और डेट ऑफ बर्थ को लिखते हैं और इस कैप्चा कोड भर के सबमिट करते हैं। अगर ये लिखने के बावजूद भी आपका नहीं दिखा रहा है कि आपको जो है रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो आप क्या करेंगे, ये नंबर पे कॉल करेंगे। यहाँ देखिए सपोर्ट नंबर दिया हुआ है, मेल भी कर सकते हैं अपने पेमेंट को लेकर और कॉल भी कर सकते हैं। वो लोग आपसे मोबाइल नंबर पूछेंगे तो तुरंत आपका पेमेंट अगर सक्सेस रहेगा तो तुरंत जो है कंप्लीट भी हो जाता है। तो इस तरह से क्या करना है फ्रेंड्स, आपको जो है वेरीफाई करना है। मेरे केस में देखिए यहाँ पे पेमेंट तो कट गया, लेकिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर हमको नहीं मिला। तो हम क्या करेंगे, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं मोबाइल नंबर लिख के और डेट ऑफ बर्थ लिख के। रजिस्ट्रेशन नंबर तो आपको मिला नहीं होगा, तो आप एक बार क्रॉस चेक जरूर करिएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया फ्रेंड्स कि मेरा जो है अकाउंट से पैसा कट गया, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर हमको नहीं प्राप्त हुआ, जिसकी वजह से जो है हम बारह घंटा वेट किए और मेरा पेमेंट जो है सक्सेस हुआ और उसके बाद से हम यहाँ पे लॉग इन करने जा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। आपको जो है दोबारा पेमेंट नहीं करना है, दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, आपको वेट करना है चौबीस घंटा अड़तालीस घंटा, अगर संडे रहे तो और थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। और इस कस्टमर सपोर्ट पे कॉल करिएगा, हालांकि कॉल जल्दी से लगता नहीं है, लेकिन कॉल करिएगा तो आपको जरूर ये लोग रिस्पॉन्ड करते हैं। और help desk number, email ID, इस पे आप मेल भी फॉरवर्ड कर दीजिएगा कि मेरा ये प्रॉब्लम हो गया, ये ट्रांजेक्शन आईडी, ये मोबाइल नंबर है, मैंने जो है पैसा कटा दिया, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं प्राप्त हुआ। तो इस केस में आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, मेरे साथ जैसे हुआ। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे लॉग इन करते हैं। और हाँ, बीच बीच में आप जो है mobile number, date of birth, captcha code भर के जो है सबमिट कर करके देखते रहेंगे। अगर लॉग इन हो जाता है तो अति उत्तम है। बीच बीच में दो घंटा, चार घंटा या बारह घंटा, अड़तालीस घंटा बाद आप चेक करते रहेंगे। चलिए हम यहाँ करते हैं लॉग इन। लॉग इन करते हैं फ्रेंड्स, आपका रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे शो हो जाता है, आप इसे नोट करेंगे। और यहाँ पे देखिए डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है, आप जो है इस प्रिंट को कर लेंगे, रजिस्ट्रेशन प्रिंट है और पेमेंट प्रिंट है, आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको देखिए process to fill application form का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको ओके करना है। ओके करते हैं अगेन इंस्ट्रक्शन खुलेगा, इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे, इसको डिक्लेयर करेंगे और यहाँ process to fill application form पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आपकी जो है जानकारी ऑलरेडी ऊपर में शो होती है। यहाँ पे आपको प्रीफरेंस देना है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था दो पोस्ट है, एक सब इंस्पेक्टर प्रोबेशन डिपार्टमेंट में है, एक, एक sub divisional fire station officer के। दोनों पद जो है सब इंस्पेक्टर के ही है, दरोगा वाले ही पद है, लेकिन दो डिपार्टमेंट में है। अब दो डिपार्टमेंट में है तो आप एक ही फॉर्म भरेंगे, लेकिन प्रीफरेंस आप यहाँ पे देंगे कि पहला किसको रखेंगे, दूसरा किसको रखना है। आप चाहे तो इसको पहले रख सकते हैं, इसको दो नंबर पर रख सकते हैं। तो ऐसे आपको क्या करना है, प्रीफरेंस देना है। फिर यहाँ पे जो है अपना फादर्स नेम या मदर्स नेम लिखना है। यहाँ आपको बताना है कि आप मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग बता देंगे। इसके वजह से एक आईडी प्रूफ आपको इसमें से चूज करने से Aadhaar card, voter ID card, PAN card, passport, जो भी आपके पास आईडी प्रूफ है उसको चूज करेंगे, उसकी संख्या यहाँ लिख देंगे। इसके वजह से आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, बॉडी में एक पहचान बताइए कि आपके बॉडी में क्या पहचान है, तिल का निशान हो सकता है, कटा का, जला का। इसके से पूछ रहा है are you ward of freedom fighter, अगर है तो हाँ करेंगे और अपना बताएंगे पोता पोती क्या है, सर्टिफिकेट नंबर आपको देना होगा, नहीं है तो नो करेंगे, डिसेबल हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले दसवीं क्लास की जानकारी भरनी है, जैसे नेम ऑफ यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट, किस जो है यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से आपने पढ़ाई किया हुआ है। तो यहाँ पे जिस भी विद्यालय से आपने पास करा हुआ है उस विद्यालय का नाम यहाँ लिख देंगे। यहाँ पे आपको पासिंग सर्टिफिकेट नंबर लिखना है, तो मार्कशीट के ऊपर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर होता है ऊपर में, वो यहाँ लिख देंगे। उसके बाद से कब आपका जो है इशू हुआ है दसवीं क्लास का मार्कशीट, या डेट मंथ ईयर आपको चूज कर लेना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सर्टिफिकेट इशू डेट या पासिंग ईयर एंड डेट। इसके बाद से ग्रेजुएशन की जानकारी मांग रहा है, तो यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन का जो है इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है कि किस इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आपने पढ़ाई किया ग्रेजुएशन, सर्टिफिकेट का पासिंग नंबर, उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कब आपका इशू हुआ है। तो ग्रेजुएशन की जानकारी इस तरह से भर देंगे। उसके बाद से पीजी, अगर आपने पीजी किया हुआ है तो पीजी की जानकारी भर सकते हैं, नहीं किए तो आप इसे छोड़ देंगे, एज it ऐसे ही रहने देंगे खाली। अब यहाँ पे आपको जो परमानेंट एड्रेस भरना है, जो भी आपका एड्रेस है, यहाँ पे आपको विलेज लिख दीजिएगा, यहाँ पोस्ट लिख दीजिएगा, थाना लिख सकते हैं, इस तरह से यहाँ nearest post office, state, district, pin code लिख देंगे। जिस तरह से आपका एड्रेस होता है उस तरह से आप लिखेंगे। अगर आप शहर से आते हैं तो शहर में जिस तरह से एड्रेस होता है अच्छे से लाइन वन लाइन टू ऐसे करके आपको लिखना है। यहाँ पे कोरस्पोंडेंस एड्रेस पूछ रहा है, सेम है परमानेंट की तरह, तो आपको इसको टिक करेंगे, सेम सेम इधर कॉपी हो जाएगा। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्रिमिनल केसेस वगैरह के बारे में, क्या आपको SSC यूपीएससी के द्वारा जो है डिबार्डेड किया गया है, निष्कासित किया गया है, कोई क्रिमिनल केसेस हैं, ये भी नो कर देंगे, ये भी आपको यहाँ पे नो है नो कर देना है। तो ये सब आपके केसेस के बारे में पूछ रहा है, आपके निगेटिविटी के बारे में पूछ रहा है। अब यहाँ पूछ रहा है कि फोटोग्राफ आपको यहाँ पे अपलोड करनी है, यहाँ पे जो है जेपीजी फॉर्मेट होनी चाहिए और यहाँ पे बोथ ईयर आपको दिखना चाहिए क्लियरली, और यहाँ पे जो आपका बैकग्राउंड होना चाहिए वो व्हाइट बैकग्राउंड में फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। यहाँ पे आप notification पढ़ेंगे ना तो यहाँ पे देखिए लिखा आवेदक का फोटोग्राफ रंगीन एवं दो माह के अंदर खींचा हुआ जिसका बैकग्राउंड सफेद हो और 15 से 25 के बी के बीच होना चाहिए। तो फोटोग्राफ का जो इंस्ट्रक्शन है, इसी इंस्ट्रक्शन में फोटोग्राफ को आपको अपलोड करनी है। सिग्नेचर यहाँ अंग्रेजी में या हिंदी में सिग्नेचर आपको अपलोड करनी है और उसके बाद से प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी जो भी जानकारी है वो यहाँ पे खुल के आएगा।
आप एक बार अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे कि जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज सही है। फिर इस कैप्चा कोड को भरेंगे, नीचे यहाँ डिक्लेयर करेंगे इस तरह से, और यहाँ सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके आपको ओके कर देना है। लेकिन वेरीफाई करके ही आपको सबमिट करना है। सबमिट करते ही फ्रेंड्स आपका जो है यहाँ पे फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। यहाँ देखिए मैंने सबमिट कर दिया है, वेट करेंगे हम थोड़ी देर, सबमिट हो रहा है ये। ये देखिए इस प्रकार से आपको जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा, प्रोविजनली सबमिटेड। और यहाँ प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक करके जो इसका प्रिंट आउट हार्ड कॉपी अपने पास निकाल के सुरक्षित रख लीजिएगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको जो है बिहार दरोगा एसआई के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।